वो 101 इंसान मारना चाहता था लोग बोले उस तरफ मत जाईए वो आदमी जंगली है तब गौतम बोले अगर मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा वो बोला बकवास तुम जरूर पागल हो तब गौतम बोले तुम उस शहर जाओ जहां के सौ लोग तुम मार चुके हो तो एक आदमी था उसका असली नाम हम भूल चुके हैं लोगों ने उसे अंगुली माल नाम दिया था उसके साथ कुछ हुआ था उसे लगा समाज उसके साथ अन्याए कर रहा है तो वो क्रोधी बन गया जब आप युवा होते हैं तब लगता है कि आपके साथ सब गलत हो रहा है तो वो समाज से बहुत नाराज हो गया और उसने एक शपत ली वो शहर जहां उसके साथ हन्याए हुआ था वहां के 101 लोगों को मारने की शपत कि वो 101 लोगों को मारेगा और उनका एक अंगूठा काट कर अपने गले में माला की तरह पहनेगा उंगलियों या अंगूठों की माला तो वो ऐसा करने लगा और लोग वहां जाने से डरने लगे वो रहता तो जंगल में था पर और और भी कई जगाओं तक पहुँचने का वही राश्ता था लोग मारे गए कुछ सालों में उसने 100 लोग मार डाले अपनी वासना मिटाने के लिए और वो एक और मारना चाहता था तो एक दिन गौतम बुद्ध उस नगर में गए तब तक वो उंगलियों की एक माला बहन चुका था लोग उसे अंगली माल कहते थे यानि जो उंगलियों की माला बहनता था अपनी शपत पूरी करने के लिए उसे बस एक और उंगली चाहिए थे गौतम बुद्ध उसी रास्ते से जाने वाले थे लोग बोले उस तरफ मत चाहिए वो आदमी जंगली है वो इंसान नहीं है उसे आप शिक्षा देकर ध्यान में नहीं बना सकते मत चाहिए क्योंकि वो सिर्फ एक और जान लेना चाहता था हम आपको नहीं खोना चाहते तब गौतम बोले अगर मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा और उसे त्रिप्ती नहीं मिलेगी उसे बस एक और उंगली चाहिए मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा मुझे जाने दो तो वे चल पड़े अंगुली माल एक चटान पर बैठा था उसे एक साधू चुपचा पाते हुए दिखाई दिया अंगुली माल मशूर था और वो खुश था लोगों का डरना उसे पसंद था उसका नाम सुनते ही लोग कापते थे उसे मज़ा आने लगा था तो वो चटान पर बैठे बैठे उची आवाज में बोला मैं यहां बैठा हूँ और यही तुम्हारा अंत है गोतम उसकी ओर देखकर चहरे पर मुस्कान लिए चुपचाप चलते रहे उसे बुरा लगा आम तोर पर उसे देखकर या उसकी आवाज सुनकर लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते थे उसे यही पसंद था पर ये वैक्ती बस चले जा रहा था जो उसे पसंद नहीं आया वो चटान से कूद कर गोतम के सामने आकर खड़ा हो गया उसने पूछा तुम हो कौन? और क्या तुम जानते हो? मैं कौन हूँ? उसने अपने माला की उंगलियां दिखाई ओ और तुम मेरे बारे में जानते हो? गोतम बोले मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है तुम क्या करें? वे चलते रहे तुम जा कहां रहे हो? मैं बात कर रहा हूँ और तुम चले जा रहे हो गोतम बोले मैंने बहुत पहले ही जाना बंद कर दिया था मेरी कहीं जाने की कोशिश बहुत पहले ही बंदो चुकी है मैं पहुँच चुका हूँ लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं ताब अंगुलिवाल हस पड़ा वो बोला बखवास तुम जरूर एक पागल आदमी हो मैं यहीं खड़ा हूँ और तुम कहते हो मैं जा रहा हूँ तुम जा रहे हो और कहते हो रुक चुके हो तुम्हें हुआ क्या है गौतम बोले नहीं नहीं मैं बहुत पहले ही बहुत चुका हूँ मैं कहीं नहीं जा रहा लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको तरीका नहीं पता आपको मेरी उंगली चाहिए या मेरी गर्दन मेरे सिर को पेंडेंट बनाकर लटका लीजिए उंगलिया तो हैं अब मेरा सिर लटका लीजिए यहार में अच्छा पेंडेंट होगा क्योंकि मुझे मन्जिल मिल गई है अब मेरे शरीर से यहां होने से कोई फर्क नहीं पड़ता आप जो चाहें कर सकते हैं देखिए हत्या करने में मज़ा तभी आता है जब कोई डर जाए और मरना न चाहे जब कोई मरना चाहे उसे परवा ना हो तो उसे मारने का क्या फाइदा है और ऐसा लग रहा था कि इसे मार कर भी 101 लोगों की मारने की वासना पूरी नहीं होगे क्योंकि इसे मार कर खुशी नहीं मिलेगी फिर वो बोला मुझे बताओ ये क्या है तुम चल रहे हो पर कहते हो रुक चुके हो मैं खड़ा हूँ और तुम कहते हो मैं चल रहा हूँ आप अपने तरीके से तृप्तिक होज रहे हैं 101 मैं तृप्त हो चुका हूँ यही बड़ा फर्क है आप मेरी जान ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप तृप्त हो जाएंगे तो क्योंकि लोगों को तृप्त करना ही मेरा काम है अगर ये इतनी आहसानी से बिना शिक्षा के मेरा गला काट कर हो जाए बस काट दीजे समस्य क्या है तब अंगुली माल उनके स्टार शिर्ष बन गया फिर गौतम बोले आप उस शहर में जाओ जहांके सौ लोग आप मार चुके हो एक छोटे से शहर के सौ लोग यानि उसने लगबग हर परिवार के किसी व्यक्ति को मार डाला था तो गौतम ने उसे साधू बना दिया गौतम के साधूं को बिक्खो कहते थे बिक्खो यानि भिका रिये तो उन्हों ने उसे पीले कपड़े और एक भी काकटो रा दिया वे बोले जाओ शहर में भूजन रूटो तो अंगुली माल शहर में गया एक साधू के रूट में लोग उसे देख कर डर गए वे नहीं जानते थे कि वो यहां क्यों है आये वे सब जाकर अपनी छटों पर खड़े हो गए क्योंकि वे उससे डर रहे थे फिर जब उन्होंने देखा कि वो बदल गया है और अब भयंकर आदमी नहीं रहा तो वे पत्थर भैंकने लगे क्योंकि हर परिवार के लोगों को उसने मारा था तो वो चलता रहा उसे पत्थर लगते रहे और खून बहता रहा जब पत्थर बाजी कुछ ज़्यादा हो गई तब गौतम आये और लोगों को रुकने के लिए कहा और बोले ये वो आदमी नहीं है ये आदमी मेरा हिस्सा है तुम मुझ पर पत्थर भैंक रहे हो रुक जाओ इसे मारने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसे बहुत मुश्किल तरीके से हैसास हुआ है अब इसे मार कर बरबाद मत कीजिए तब अंगुली माल जैसे कि मैंने कहा एक स्टार शिष्ष बन गए और पूरे देश में बुद्ध के जीने के तरीके और उनका ज्ञान पहलाने लगे तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसी त्रिप्ति चाहते हैं आपको लगा था कि शिक्षा शित्रिप्ति मिलेगी जैसे ही आप शिक्षित हुए आपको लगा आप मूर्ख हैं नौकरी ना हो तो शिक्षा का क्या फाइदा आपको नौकरी मिली आप बहुत खुश हुए फिर कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं इस पैसे का मैं क्या करूँगा अगर मुझे मेरे सपनों की स्त्री या पुरुष न मिले तो वो भी हुआ कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं ये चलता रहता है इच्छा यानि विस्तार की चाहत यही आपकी इच्छा है अगर आप विस्तार करने के भौतिक तरीके चुनेंगे तो आप यहां तक या यहां तक या यहां तक जा सकते हैं पर इच्छा बनी रहेगी अगर मैं आपको धर्ती का राजा बना दूँ तो आप दूसरे ग्रहों को देखेंगे अगर मैं आपको सौर मंडल देदू तो आप आकाश गंगाएं देखेंगे एक आकाश गंगा मिले तो आप दूसरी आकाश गंगाओं को देखेंगे आप ये या वो नहीं चाहते आप विस्तार चाहते हैं अगर आप इससे होशपूर वक्ष हो जेंगे तो आप योग बन जाएंगे योग यानी खुद को टेड़ा मिड़ा करना नहीं है योग यानी आप स्रिष्टी के साथ एक हो जाएंगे अगर आप ऐसा अचेतंता में करते हैं तो ये मजबूर करने वाली इच्छा बन जाती है